हेलो एवरीवन, मैं Vicky Kumar आप सभी को अपने चैनल EDUWANI पर स्वागत करता हूं। देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग sanskrit पढ़ने वाले हैं। आप लोग से बोले हुए थे कि sanskrit का भी वीडियो बनाएंगे, तो यह जो होगा sanskrit का फर्स्ट वीडियो होगा। सो इस वीडियो में हम लोग sanskrit क्या है, sanskrit के बारे में समझेंगे, ठीक है ना। sanskrit का उद्भव कैसे हुआ और sanskrit को किस किस रूप में जाना जाता है, किस किस भाषा अन्य नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना। तो देखिए, ज्योग्राफी का फर्स्ट चैप्टर समाप्त हो गया हुआ, उसका पूरा का पूरा पीडीएफ डाल दिए हुए हैं telegram group में। अगर आप नए हैं तो आप जाइए वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए और उसको जो फर्स्ट चैप्टर है ज्योग्राफी का उसका वीडियो पूरा का पूरा है मेरा, देख लीजिए और पीडीएफ नोट्स को आप नोट कर लीजिए, ठीक है ना। और हिस्ट्री के चैप्टर नेशनलिज्म इन इंडिया में जो है एक वीडियो हम नेशनलिज्म के ऊपर बना दिए हुए हैं। एक वीडियो बना हुआ what is nationalism, उसके एस्पेक्ट्स को समझा दिए हुए क्या होता है, इंडिया में कब से नेशनलिज्म जो है राइज होना शुरू हुआ, इसका ये वीडियो मतलब यहाँ तक हम लोग देख लिए हुए थे। और नेक्स्ट वीडियो हिस्ट्री का भी हम लोग उसका भी अपलोड करेंगे, ठीक है ना। तो अभी क्या होगा, इस वीडियो में हम लोग sanskrit देखेंगे, sanskrit क्या है और इसको किस किस अन्य नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना, इसको क्या बोला जाता है, इसको समझेंगे थोड़ा सा और आराम से देखिएगा और समझिएगा। चलिए देखते हैं। अगर नया है वीडियो पर तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए, ठीक है ना। आइए देखते हैं हम लोग, सबसे पहले देखते हैं sanskrit. देखिए, sanskrit का अगर हम संधि विच्छेद करेंगे, sanskrit का अगर हम संधि विच्छेद करते हैं तो इसको तीन भाग में टूटता है, ठीक है ना। एक जो होता है सम, जिसको हम लोग उपसर्ग कहते हैं, आइए इसको धातु कहेंगे, आइए इसको प्रत्यय कहेंगे। उपसर्ग प्रत्यय पूरा जो है नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे तो समझा देंगे क्या होता है। अभी थोड़ा सा माइनर समझिए क्या होता है। धातु तो जिसे क्रिया का बोध होता है उसे धातु कहते हैं बेसिकली, ठीक है ना। कोई काम को करने का बोध होगा उसे धातु कहेंगे। बेसिकली क्या होता है यहाँ पर, आ, यहाँ पर क्या होगा कि प्रत्यय और उपसर्ग, ठीक है ना। तो उपसर्ग और प्रत्यय क्या होता है, देखिए जब वैसा शब्दांश, ये क्या होता है, उपसर्ग और प्रत्यय कोई शब्द का एक अंश होता है, एक खंड होता है, ठीक है ना। उसे ही बेसिकली क्या होता है, उस शब्द खंड को दो भाग में बांटा जाता है, एक को उपसर्ग एक प्रत्यय कहते हैं। तो समझिएगा, वैसा शब्दांश या शब्द खंड जो किसी शब्द के पहले लगकर उसका अर्थ बदल दे उसे हम उपसर्ग कहेंगे। उपसर्ग मतलब पहले, ठीक है ना। तो जो शब्द के पहले लगेगा उसे क्या कहेंगे हम लोग, उपसर्ग कहेंगे। वैसा शब्द खंड या शब्दांश जो किसी शब्द के पहले लगकर उसका अर्थ बदल देता है उसे उपसर्ग। और वैसा शब्द खंड या शब्दांश जो किसी शब्द के बाद में लगकर, अंत में लग करके उसके अर्थ को बदल देता है उसे हम लोग क्या कहेंगे, प्रत्यय कहेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ तक तो आपको समझ आ गया हुआ sanskrit का संधि विच्छेद। तो पूछेगा sanskrit में किस तरह का प्रत्यय है, तो कत प्रत्यय है। किस तरह का उपसर्ग है, तो कौन सा उपसर्ग होगा, सम उपसर्ग होगा। और कौन सा धातु लगा हुआ है, तो क्री धातु लगा हुआ है। कोई दिक्कत यहाँ तक तो नहीं होगा, कोई दिक्कत समझ आ गया होगा। अब देखिए sanskrit वो क्या है कि अन्य अलग अलग नाम, जिसको इसको देव भाषा कहा जाता है, देव भाषा, देववाणी, सूर भाषा, सभी भाषाओं की जननी भी कहा जाता है। सभी sanskrit को सभी भाषाओं की जननी कहा जाता है, अर्थात ये सबसे प्राचीन भाषा है और इसी से भी, इसी से ही हिंदी का भी बहुत सारा, देखिए हिंदी में बहुत सारे वर्ड का भी हम लोग यूज करते हैं, वो sanskrit से लिया गया होता है, जैसे तत्सम हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है ना, तो वो बात का बात है, लेकिन नॉर्मल समझिए लगभग लगभग सभी भाषाओं की जो है उत्पत्ति जो हुआ है, ऐसा माना जाता है कि वो sanskrit से हुआ है, इसलिए इसे सभी भाषाओं की जननी कहा जाता है। जननी मतलब मदर, माँ, ठीक है ना। इसको हम लोग वैदिक भाषा भी कहते हैं, वैदिक भाषा। ये वैदिक भाषा का मतलब क्या है कि वेदों की जो रचना हुआ था वो sanskrit भाषा में ही हुआ था। वैदिक भाषा क्यों कहते हैं? क्योंकि वेदों की जो रचना हुआ था वो sanskrit भाषा में हुआ था, इसलिए हम लोग sanskrit को क्या कहेंगे, वैदिक भाषा कहेंगे। बात समझ आ गया। तो अब बात हम लोग करते हैं क्या, वेद कितना होता है, यहाँ तक तो समझ आ गया होगा। वेद, तो वेद बेसिकली चार होता है। एक तो होता है ऋग्वेद, दूसरा होता है यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो ये टोटल अगर हम लोग बात करेंगे वेदों की संख्या, तो वेदों की संख्या कितनी होगी, चार होगी। sanskrit को वैदिक भाषा क्यों कहते हैं? क्योंकि वेदों का जो रचना हुआ था वो क्या है, आपको sanskrit में भाषा में हुआ था, इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, वैदिक भाषा कहते हैं। इतना बात समझ आ गया होगा। अब बात आता है कि वेद क्या होता है। यहाँ पर समझते हैं वेद क्या होता है। धीरे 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 कैसे sanskrit की उत्पत्ति हुई, इस चीज़ को देखेंगे, मतलब sanskrit भाषा और कैसे sanskrit भाषा को पढ़ने के लिए व्याकरण बना, ठीक है ना, और व्याकरण क्या होता है, इसी चीज़ को समझेंगे थोड़ा सा यहाँ पर इस पूरे के पूरे हम लोग वीडियो में। ज़्यादा कुछ इसमें देखना नहीं है, बस sanskrit vyakaran तक देखेंगे, उसके बाद हम लोग फिर नेक्स्ट देखेंगे। पहले इसको देखें वेद क्या होता है। तो आइए हम लोग पहले, सबसे पहले देखते हैं वेद क्या है, उसको समझते हैं। तो आइए देखते हैं वेद क्या है। देखिए वेद ये विश्व का प्रथम साहित्यिक ग्रंथ है, ठीक है ना। अब पूछा जाएगा वेद किसे कहते हैं, तो ब्रह्मा जी के द्वारा जो ऋषि मुनियों का ज्ञान दिया गया उसी का एक लिखित रूप है, उसी का एक लिखित ग्रंथ बनाया गया, ताकि वो ज्ञान दुनिया में भी बांटा जा सके, दुनिया के लोग भी उससे प्रकाशित हो सके उस ज्ञान से, उसे ही कहा गया वेद बेसिकली, ठीक है ना। तो ये वेद का जो टोटल संख्या है वो चार है, ठीक है ना। इसमें से जिसमें से हम लोग बात अगर करेंगे, एक तो समझ आ गया वेद क्या होता है कि ब्रह्मा जी के द्वारा ऋषि मुनियों को दिया जाने वाला ज्ञान के लिखित रूप को, दिए जाने वाले ज्ञान के लिखित रूप को हम लोग क्या कहते हैं, वेद कहते हैं। बात समझ आ गया। इसीलिए ब्रह्मा जी को वेद पुरुष कहा जाता है। क्या कहा जाता है, वेद पुरुष।
ब्रह्मा जी को क्या कहा जाता है? वेद पुरुष कहा जाता है। क्यों? क्योंकि वेद का जो निर्माण हुआ था वो ब्रह्मा जी के द्वारा ही हुआ था, इसीलिए इसको क्या कहेंगे? वेद पुरुष कहेंगे, ठीक है ना, ब्रह्मा जी को। अब बात आता है कि वेद की संख्या टोटल चार। अगर पूछेगा वेद की टोटल संख्या कितना होगा तो कितना होगा? चार गो होगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर थोड़ा सा समझना है, यहाँ पर वेद की संख्या चार गो है तो उसमें से हम लोग देखेंगे ऋग्वेद, यहाँ से आ जाओ यार, समझ आएगा, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद। अब थोड़ा सा सोचिएगा कि ये तीन को घेर दिए वो अलग क्यों कर दिए। देखिए बेसिकली जो ब्रह्मा जी के द्वारा जो वेद का निर्माण किया गया, ऐसा माना जाता है कि ब्रह्मा जी के द्वारा जो वेद का निर्माण किया गया था वो मात्र तीन गो किया गया था, ठीक है ना। जो ऋषि मुनियों का ज्ञान दिए उससे मात्र तीन गो वेद लिखा गया, ठीक है ना। एक को ऋग्वेद जो सबसे प्राचीन होगा, सबसे प्राचीन वेद कौन सा होगा? ऋग्वेद होगा, ठीक है ना। सबसे पुराना एवं प्राचीन और सबसे बड़ा वेद कौन सा होगा? ऋग्वेद होगा। बाकी सामवेद और यजुर्वेद। इसलिए ब्रह्मा जी के द्वारा जो ज्ञान दिया गया ऋषि मुनियों को, उससे कितने वेद बने? तीन गो वेद बना, इसीलिए इसको कहा जाता है वेद त्रयी। अगर आपसे कोई पूछता है वेद त्रयी क्या है, तो ब्रह्मा जी के द्वारा जो ज्ञान दिया गया उससे तीन वेदों का निर्माण हुआ, उससे तीन वेद तैयार हुआ, तीन वेद बना, ठीक है ना। उन्हीं तीनों वेदों को एक साथ वेद त्रयी के नाम से जाना जाता है। वेद त्रयी में कितने वेद आएंगे? तीन वेद आएगा, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद। अथर्ववेद ऐसा माना जाता है कि अथर्वा ऋषि के द्वारा, अथर्वा ऋषि के द्वारा जो वेद का निर्माण, जो ज्ञान प्रदान किया गया, उससे किसका बना? अथर्ववेद का। अथर्ववेद में बेसिकली जोग टोन के लिए सबसे ज़्यादा ये फेमस होता है, ठीक है ना, कि इसको जोग टोन कैसे होता है, क्या होता है, इसमें बहुत ज़्यादा ही इसमें ये फेमस जादू टोना वगैरह के लिए ये फेमस है अथर्ववेद, ठीक है ना। तो आपको समझ आया, ठीक है ना, कि वेद क्या है, वेद कितने होते हैं? टोटल चार होते हैं। वेद त्रयी क्या है, वेद त्रयी में कौन कौन से वेद आते हैं। देखिए बेसिकली क्या हुआ कि जब ये वेद का निर्माण हुआ तो इसमें जो sanskrit वर्ड यूज़ किया गया था, इसमें सेंटेंस जो यूज़ किया गया था वो बहुत ही हार्ड था, समझ ही नहीं आ रहा था कि इसका मतलब क्या होगा, कैसे होगा। तो फिर वेद तो लिखा गया, अब इसका जो है लोग पढ़ ही नहीं पाएगा, लोग उसको समझ ही नहीं पाएंगे, तो फिर उसका जो उद्देश्य है, जो उसका ऑब्जेक्टिव है, एम है, उस वेद के निर्माण करने का कोई फ़ायदा ही नहीं रह जाएगा। तो क्या किया गया, ये बहुत ही आश्चर्य का विषय हो गया। तो क्या हुआ कि सोचा गया कि क्यों ना एक ऐसे साहित्य के निर्माण किया जाए कुछ अन्य, जिससे क्या हो सके, जिसके माध्यम से, जिसके सहायता से इस वेद को पढ़ा जा सके। बात समझे कि नहीं? तो इसके लिए क्या किया गया, वेदांग का रचना किया गया। वेदांग, वेदांग का रचना किया गया। किसका रचना किया गया? वेदांग का। वेदांग क्या है? तो वह साहित्य जिसका निर्माण इन वेदों को पढ़ने के लिए किया गया उसे ही हम कहेंगे वेदांग। वेदांग मतलब क्या कि वैसा साहित्य जिसके माध्यम से, जिसके सहायता से इस वेदों को पढ़ने का प्रयास किया गया उसे ही क्या कहा जाएगा? वेदांग कहा जाएगा। बात समझ आया? टोटल वेदांग का जो संख्या था वो छः था। टोटल वेदांग का संख्या कितना था? वो छः था। यहाँ तक बात समझ आया? कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब समझेंगे वेदांग क्या होता है, कौन कौन सा वेदांग है, उसका क्या महत्व है, ठीक है ना। चलिए देखिए वेदांग, वेदांग क्या है? तो वह साहित्य जिसके माध्यम से, जिसका निर्माण, सॉरी यहाँ पर समझिएगा, वह साहित्य जिसका निर्माण वेदों को पढ़ने के लिए किया गया उसे क्या कहेंगे? वेदांग कहेंगे, ठीक है ना। ये वेदांग का टोटल संख्या छः, वेदांग का टोटल संख्या कितना हो गया? छः, जिसमें से एक का नाम समझेंगे ये छः को, छः को, एक को कहा गया शिक्षा, कल्प, ज्योतिष, व्याकरण, निरुक्त, छंद। ये जो बेसिकली छह गो जो वेदांग था, ठीक है ना, वो वेद पुरुष के छह अंगों को डिनोट करता था। वेद पुरुष के कितने अंगों को? जो वेद पुरुष थे उनके छह अंगों को डिनोट करता है, ठीक है ना। ये वेद पुरुष के कितने अंगों को डिनोट करेगा? छह अंगों को डिनोट करेगा। जैसे शिक्षा है तो शिक्षा जो है वो नासिक यानी नाक को, कल्प जो है ये हस्त को डिनोट करता है, ज्योतिष जो है ये नेत्र को डिनोट करता है, व्याकरण जो है ये मुख को डिनोट करता है। और इसमें अगर हम लोग बात करें निरुक्त का, तो मुख हो गया, नेत्र हो गया, हस्त हो गया, ये तो होता है पाद यानी चरण, और ये होता है स्रोत, स्रोत यानी कान। समझ आया? तो वेदांग टोटल कितने हुए? छह। ये वेदांग क्या कहता है? वेद पुरुष के छह अंगों को डिनोट करता है। और वो कौन कौन सा अंग? नासिक, हस्त, नेत्र, मुख, स्रोत, पाद, ठीक है ना। इसमें से कौन आएगा? शिक्षा, कल्प, ज्योतिष, उधर से आएगा व्याकरण और फिर निरुक्त और छंद, ठीक है ना। ये कौन हो गया? छह गो। शिक्षा, कल्प, ज्योतिष, व्याकरण, निरुक्त और छंद। ये टोटल वेदांग का संख्या कितना हो गया? छह गो। यहाँ पर समझ आ गया। अब जो इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट जो वेदांग था वो क्या था? व्याकरण।
ठीक है ना। sanskrit भाषा को समझने के लिए जिस वेदांग का रचना किया गया, ठीक है ना, जो सबसे इंपॉर्टेंट वेदांग था वो क्या था, व्याकरण। इसमें क्या था, डिफरेंट डिफरेंट सूत्र और उसके प्रयोग कहाँ पे होंगे, उसका क्या मतलब होगा, इन्हीं चीज़ों का इसमें क्या किया गया, निर्माण किया गया, ठीक है ना। तो व्याकरण क्या है, एक वेदांग है, वेदांग का एक प्रकार है। बात समझ आया? कोई पूछेगा व्याकरण क्या है, तो वेदांग का एक प्रकार है, ठीक है ना। और ये व्याकरण में क्या है, तो डिफरेंट तरह के, विभिन्न तरह के, यानी डिफरेंट तरह के नियमों का समाहार है, यानी इसमें क्या है, नियमों का सम्मिलित किया गया है, जिसके माध्यम से हम क्या करते हैं, sanskrit भाषा को पढ़ते तथा लिखते तथा समझते हैं। नॉर्मल अगर आपसे व्याकरण कोई पूछता है तो व्याकरण क्या है, व्याकरण किसी भी भाषा का व्याकरण, सब भाषा का अलग अलग व्याकरण होता है, हिंदी का अलग होता है, इंग्लिश का अलग होता है, sanskrit का अलग होता है, उसी तरह कवायद होता है उर्दू का, सब भाषा का अलग अलग क्या होता है, व्याकरण होता है। तो आपसे कोई पूछेगा व्याकरण क्या है, तो किसी साहित्य का वह भाग, जितना भाषा है वो साहित्य है, तो किसी भी साहित्य का वह भाग जिसके अध्ययन से हम शुद्ध शुद्ध उस भाषा को शुद्ध शुद्ध पढ़ना लिखना तथा बोलना सीखते हैं, उसे ही हम क्या कहेंगे, व्याकरण कहते हैं। तो समझ आया, व्याकरण से हम क्या करते हैं, किसी पर्टिकुलर भाषा को शुद्ध शुद्ध पढ़ना लिखना तथा बोलना सीखते हैं, उसे ही हम व्याकरण कहेंगे। अब कहेंगे, अब यहाँ पर देखेंगे व्याकरण क्या है और इसका रचना कैसे हुआ और इनका रचना में किन किन लोगों का सबसे महत्वपूर्ण योगदान था। अब आइए देखेंगे हम लोग व्याकरण, ये आप नोट कर लीजिए। देखिए व्याकरण, देखिए व्याकरण के बेसिकली जो निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण योगदान जो दिए वो तीन मुनियों के द्वारा दिया गया था, ठीक है ना। व्याकरण के विकास में, निर्माण में, sanskrit vyakaran की बात मैं कर रहा हूँ, तो उसमें तीन मुनियों का सबसे महत्वपूर्ण, तीन ऋषियों का सबसे महत्वपूर्ण योगदान था, इसीलिए उनको कहा गया त्रिमुनि। क्या कहा गया, त्रिमुनि। त्रिमुनि का मतलब क्या हो गया कि तीन मुनियों, तीन मुनि, ठीक है ना। त्रिमुनि मतलब तीन मुनि। और वो कौन कौन से तीन मुनि यानी तीन ऋषि थे, तो एक का नाम था पाणिनि, दूसरा जो इनका जो बुक था, इनके द्वारा जो बुक ग्रंथ लिखा गया था उनका नाम था अष्टाध्यायी। इनके बुक का क्या नाम था, ये आधा, ये अष्टाध्यायी, ठीक है ना। इनके बुक का क्या नाम था, अष्टाध्यायी। ये आठ मतलब टोटल का इनके जो चैप्टर था, ये टोटल चैप्टर इसमें कितना था, आठ अध्याय कितना था, आठ था, ठीक है ना। और एक अध्याय में अगर मतलब चार को क्या था, एक तरह से पाद उसको बोला जाता है, इसको हम लोग बोल सकते हैं, मानिए ना आप सूत्र, इसको कह सकते हैं आप, ठीक है ना। तो अष्टाध्यायी में आठ चैप्टर थे, आठ अध्याय था, जिसमें से एक अध्याय में चार चार सूत्र था, टोटल सूत्र मिलाकर के बत्तीस हुआ, लेकिन उनतीस को प्रमाणिक था। मतलब ये जो है लोगों को इसके बारे में पता चला, लोग इसको समझ पाए, ठीक है ना। और तीन गो का कोई पता नहीं चला, ठीक है ना। तीन गो जो पाद था, सूत्र था, इसके बारे में कुछ पता ही नहीं चला। इसलिए इनके टोटल सूत्रों का जो अध्ययन किया गया, कितने सूत्रों का अध्ययन किया गया, पादों का अध्ययन किया गया, टोटल कितना किया गया, उनतीस को। टोटल हुआ कितना था लेकिन बत्तीस को। इनके कितने, इनका जो पुस्तक था उसमें कितने अध्याय था, चैप्टर था चार गो, आज सॉरी आठ गो, और एक चैप्टर में कितने सूत्र थे, चार गो। टोटल मिलाकर सूत्र कितने हुए, बत्तीस गो, ठीक है ना। बत्तीस गो में से कितना क्या हम लोग कितने के बारे में हम लोगों को पता चला, उनतीस गो के बारे में, ट्वेंटी नाइन, लेकिन तीन गो का कोई पता नहीं चला, ठीक है ना। दूसरा जो मुनि थे उनका नाम था वररुचि, इन्हीं को कात्यायन कहते हैं, कात्यायन कहते हैं, ठीक है ना। और ये कात्यायन ने जिन जिन ग्रंथ का रचना किया था उनका नाम था वार्तिक, उसका नाम था वार्तिक। वररुचि ने किस ग्रंथ का रचना किया, वार्तिक का रचना किया, ठीक है ना। और इसमें इन्होंने लगभग लगभग पाँच हजार से अधिक फॉर्मूला दिए हैं। वार्तिक मतलब इनका द्वारा, इन, इनके द्वारा जो जो सूत्र यानी फॉर्मूला जो दिया गया उन, उसको क्या कहा गया, वार्तिक कहा गया। तो वररुचि और कात्यायन के द्वारा जो पुस्तक लिखा गया उसका नाम क्या था, ग्रंथ का नाम क्या था, वार्तिक था। और वार्तिक में पाँच हजार वार्तिक का उसमें आ, मतलब कि आ, उसमें आ, मतलब लिखा गया, ठीक है ना, पाँच हजार वार्तिक लिखा गया था, ठीक है ना। तो यहाँ पर समझ आ गया। अब बात करते हैं हम लोग तीसरे जो थे उनका नाम था पतंजलि, ठीक है ना। ये पतंजलि ने जिन ग्रंथ का रचना किए थे उसका नाम था महाभाष्य, महाभाष्य, ठीक है ना। अब देखिए समझना ये है कि अष्टाध्यायी किस चीज का रचना की है, सूत्र का। ये कि ये, ये किसका रचना की है, वार्तिक का। जो सूत्र का रचना की है उसके द्वारा जो sanskrit को पढ़ने में तकलीफ होती थी, कठिनाई होती थी, मतलब वेदों को पढ़ने, सॉरी sanskrit को पढ़ने में जो प्रॉब्लम होती थी, ठीक है ना, उस चीज़ों को पूरा करने के लिए जो चीज़ बचा हुआ था वो पूरा का पूरा एज अ सूत्र मान लीजिए वार्तिक को, ठीक है ना, वो क्या, वो उसका जो रचना की है वो कौन किए, कात्यायन किए, ठीक है ना। और उस अपने वार्तिक पुस्तक में जो थे पाँच हजार वार्तिक का रचना किए, ठीक है ना। और ये जो है बत्तीस, इसीलिए ये किसका रचना किए, सूत्र का, ठीक है ना। इसलिए इनको सूत्रकार भी बोला जाता है, सूत्रकार। पाणिनि का उपनाम क्या हो जाएगा, सूत्रकार। ये वार्तिक का रचना किए थे इसलिए इनका नाम वार्तिककार हो सकता है। इनको उपनाम क्या नाम हो गया इनका, वार्तिककार, ठीक है ना। अब देखिए बेसिकली क्या था, पतंजलि ने क्या किया कि ये दोनों आदमी ये क्या किए, बिना किसी, ये केवल फॉर्मूला लिख दिए, फॉर्मूला दे दिए, कहाँ यूज होगा, कहाँ क्या होगा, इसका इसका क्या प्रयोग होगा, इससे क्या मतलब होगा, ये कुछ नहीं बताए, ठीक है ना। लेकिन जब पतंजलि आए तो ये क्या किए, इन्हीं के सभी सूत्रों को वो क्या किए, सोदाहरण प्रमाणिक प्रमाण दे करके उसको समझाए, उसको व्याख्या किए, ठीक है ना। ये महाभाष्य क्या है कि पाणिनि और वार्तिक के द्वारा दिए गए, वार्तिक के द्वारा दिए गए सूत्रों का सोदाहरण व्याख्या है, प्रमाणिक व्याख्या है, ठीक है ना। तो ये महाभाष्य की रचना की है, ठीक है ना। इसीलिए ये क्या किए, जो साधारण जो पूरे के पूरे भाषा को समझाए, ठीक है ना, sanskrit भाषा को उसके डिफरेंट तरह के उसके जो सूत्र था उसका प्रयोग करके उसको प्रामाणिक जो कि उसको सबको प्रमाण दे करके लोगों को समझाए, ठीक है ना, इसीलिए इनको सबसे प्रामाणिक मुनि माना जाता है। अगर ये त्रिमुनि में पूछेगा कि त्रिमुनि में सबसे प्रामाणिक मुनि कौन थे, तो कौन सा हो जाएंगे? पतंजलि प्रामाणिक मुनि, क्योंकि ये सभी सूत्रों को प्रमाण दे दे करके क्या किए थे, लोगों के सामने प्रस्तुत किए थे, लोगों के सामने प्रेजेंट किए थे। आई होप कि इतना बात तो आपको समझ आ गया होगा कि ये व्याकरण क्या था और व्याकरण के विकास में, sanskrit vyakaran के विकास में किन जो जिन जिन मुनियों को, मुनियों का इम्पोर्टेंट रोल था, ठीक है ना, उन्हें क्या कहा गया, त्रिमुनि कहा गया। त्रिमुनि में तीन मुनि थे और इनका क्या था, अलग अलग रचना था, मतलब इनका बुक था, ठीक है ना, रचना किया गया था, ठीक है ना, उसका नाम था अष्टाध्यायी, वार्तिक और महाभाष्य, ठीक है ना। ये अष्टाध्यायी में क्या था, महाभाष्य, वार्तिक में क्या था, महाभाष्य में क्या था, ये बात इतना समझ आ गया, ठीक है ना, इसमें कोनो दिक्कत नहीं है, इसमें किसी भी तरह कोई प्रॉब्लम नहीं भी होना चाहिए, ठीक है ना। अब हम लोग नेक्स्ट बात समझेंगे। यहाँ पर sanskrit समझ आया ना आपको, बोले हैं सबका नोट्स भी आपको मिल जाएगा, पीडीएफ मेरे जो telegram group है उस पर पूरा का पूरा नोट्स मिल जाएगा, ठीक है ना, इसलिए कोई टेंशन नहीं लेना है आपको। और इससे नेक्स्ट वीडियो जो होगा उसमें हम लोग पढ़ेंगे वर्ण प्रकरण, ठीक है ना, वर्ण क्या होता है, उसका डिफरेंट उच्चारण स्थान जो होता है वो क्या होता है, इन सभी चीज़ों को समझेंगे और बहुत ही अच्छे से और ट्रिकी रूप में पढ़ेंगे, बहुत मतलब ताकि आपको तुरंत से आप वीडियो देखने के बाद आपको याद हो जाए। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको समझ आ गया होगा तो ठीक है। अगर समझ आया होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास भी, ठीक है ना। और नए हैं आए हैं वीडियो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you for watching this video.